हेलो एवडिवन आज मैं बनाने जा रही हूँ वाइट सॉस पास्ता आप मेड़ी रेसिपी से बनाएंगे तो यह काफी चीजी और क्रीमी बनेगी आप किसी भी तरह के पास्ता से बना सकते हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं पास्ता बनाने के लिए चाहिए पास्ता, मैदा, बटर, कैपसिकम, अनियन, गार्लिक, ब्लेक पेपर पावडर, चिली फ्लेक्स, सॉल्ट, चीज, कैड़ोट, मिक्स हर्प्स सबसे पहले पास्ता बॉयल कर लेते हैं एक पैन में दो ग्लास पानी डालेंगे, उसमें एक चम्मच रिफाइंड ओयल, एक चम्मच नमक डालकर पानी बॉयल कर लेंगे पानी में बॉयल आ चुका है, अब इसमें पास्ता डाल देंगे पास्ता फीकी होती है, इसलिए नमक डाले हैं ताकि सब नमकीन हो जाए इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बॉयल होने के लिए छोड़ देंगे पास्ते में बॉयल आ चुका है अब इसके ढखकन हटा कर दो-तीन मिनट के लिए कूक होने के लिए छोड़ देंगे जब बॉयल आ जाए तब फ्लेम को मीडियम टू लो कर दे दो-तीन मिनट हो चुके है पास्ता 90% तक कूक हो चुकी है हमें पूरा नहीं पकाना है 90% ही पकाना है अब गैस का फ्लेम आफ कर देंगे पास्ते को छलनी में रखकर ड्रेन कर लेंगे और उसे ठंडे पानी से अच्छे से धो लेंगे ताकि सारा इस्टार्च निकल जाए और पास्ते का चिपचिपापन भी चला जाए पास्ते के चलनी को हमें एक बरतन के उपर रख देंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो भी निकल जाए पास्ता खिली खिली रहे इसलिए एक चमच डिफाइंड ओयल डाल कर अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब एक पैन में दो चमच डिफाइंड ओयल डालेंगे और उसमें एक चमच गार्लिक डालकर साटे करेंगे गार्लिक का जब कलर चेंज होने लगे तो उसमें अनियन डालेंगे अनियन को भी हलका सा भूनेंगे अनियन को 30 सेकेंड भूनने के बाद उसमें कैरोड डालेंगे उसे भी थोड़ी सी भून लेंगे और साथ में सॉल्ट और ब्लेक पेपर डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे भी 30 सेकेंड के लिए भूनेंगे सबजीयों को ज़्यादा न पकाए तभी ये क्रंची रहेगी अब ये हो चुकी है अब इसे निकाल लेंगे सेम पैन में दो चम्मच बटर लेंगे बटर मेल्ट होने पे उसमें दो चम्मच मैदा डालेंगे गैस का फ्लेम लो कर देंगे ताकि मैदा जले ना और इसे अच्छी तरह से भूनेंगे दो तीन मिनट भूने पे ये कलर आने लगेगा अब इसमें दूद डालेंगे दूद लगबक दो कप के कड़ीब लग जाएगी धीरे धीरे डाले ताकि लम्स ना आए और लगातार इस्टर करते रहें दूद थोड़ी थोड़ी कड़के डाले एक ही बार में पूरा ना डाले नहीं तो ये अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगा जब दूद अच्छे से मिक्स हो जाए तब मीडियम फ्लेम कर दें जब ये बॉइल होने लगे तब इसमें चिली फ्लेक्स, सॉल्ट और ब्लेक पेपर डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे आप चाहे तो यहीं पे मिक्स हर्ब्स डाल सकते हैं मैं बाद में डालूंगी सॉस कम्प्लीट है कि नहीं इसे चेक करने का एक आसान ट्रिक बताती हूँ एक चम्मच को सॉस में डीप करें अगर उसका पिछला हिस्सा सॉस से कोट हो जाए तो बतलब यह कम्प्लीट है अब इसमें सॉटे किये हुए साड़ी सबजियां और बॉयल्ड पास्ता डाल कर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसे अच्छी तरह से कोट कीजियेगा और मिक्सड हर्प्स डाल देंगे इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे अगर यह ड्राई लगे तो इसमें थोड़ी दूध और डाल दीजियेगा और अच्छे से फिर mix कर दीजिएगा इसमें थोड़ा ज़्यादा ही दूध डालिएगा क्योंकि यह ठंडी होते होते dry हो जाती है जब यह अच्छे से mix हो जाए तो इसमें cheese डाल देंगे cheese डालकर अच्छी तरह से mix करेंगे और एक डिर मिनट के लिए पकाएंगे जब तक cheese अच्छे से melt न हो जाए cheese melt हो जाएगी तो यह creamy texture देगी इसे ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि साड़ी चीजे अल्रेडी cooked है पास्ता रेडी है अब इसे serve कर लेते हैं क्योंकि अच्छी से अच्छी तरह से हाटी तरह सेपक्षी तरह करेंगे